Hey everyone, welcome to my YouTube channel. तो अभी हम ना पोस्ट ऑर्डर ट्रैवर्सल के बारे में जानेंगे कि पोस्ट ऑर्डर होता क्या है। तो देखो, जैसा इसके नाम में लिखा हुआ है ना कि पोस्ट, पोस्ट मतलब क्या? पोस्ट मतलब ये कि तुम ना पहले एक काम करो, लेफ्ट को देख लो, फिर एक काम करो, राइट को देख लो, और जो रूट है ना उस रूट पे तुम सबसे आखिरी में आओ, इस रूट को तुम सबसे आखिरी में देखो। तो पोस्ट ऑर्डर का रूल क्या हुआ? लेफ्ट जाओ, राइट जाओ और फिर रूट जाओ। ठीक है, हमने इससे पहले प्री ऑर्डर की बात की थी, इससे पहले इन ऑर्डर की बात की थी। प्री ऑर्डर में हमारी रूट पहले प्रोसेस होती थी, फिर लेफ्ट प्रोसेस होता था, फिर राइट प्रोसेस होता था। इन ऑर्डर में हमारा पहले लेफ्ट प्रोसेस होता था, रूट कहीं इन मतलब बीच में प्रोसेस होती थी और राइट लास्ट में प्रोसेस होता था। पोस्ट ऑर्डर में अब पोस्ट की बात करें तो क्या होगा, पोस्ट में पोस्ट में पहले लेफ्ट प्रोसेस होगा, राइट प्रोसेस होगा और फिर रूट प्रोसेस होगी। तो देखना, अभी देखो हम यहाँ पे हैं, ये हमारी क्या है, रूट नोड है, ठीक है, पर रूट को तो हमें पहले प्रोसेस नहीं करना, हमें कहाँ जाना है, हमें पहले लेफ्ट में जाना है। तो हम लेफ्ट में चले जाते हैं, लेफ्ट में गए, ठीक है। अब क्या हो गई, अब ये रूट हो गई हमारी, ठीक है। हम अब पूछेंगे और लेफ्ट में जाएंगे, और लेफ्ट में कुछ नल तो है नहीं, तो हम और लेफ्ट में चले गए। अब ये क्या हो गई, ये हमारी रूट हो गई, बिल्कुल। फिर हम और लेफ्ट में जाएंगे, पर देखो यहाँ पे तो क्या है, यहाँ पे नल है, यहाँ पे तो ट्री ही नहीं है, लेफ्ट नोड तो कुछ है ही नहीं, आगे हम जाएंगे नहीं, तो हम लोग यहाँ से क्या हो जाएंगे, रिटर्न हो जाएंगे। हम लोग यहाँ से क्या हो जाएंगे, रिटर्न हो जाएंगे, ठीक है। हमने लेफ्ट प्रोसेस कर लिया, अब हम राइट पे जाते हैं। तो हम राइट पे गए, राइट पे भी नल है, राइट पे भी नल है, यहाँ पे भी हम आगे नहीं जाएंगे, तो यहाँ से भी हम क्या हो जाएंगे, रिटर्न हो जाएंगे। तो देखो इस रूट के लिए हमने लेफ्ट को प्रोसेस कर लिया, हमने राइट को प्रोसेस कर लिया, तो अब हम इस रूट की वैल्यू को यहाँ पे क्या करा देंगे, प्रिंट करा देंगे। रूट की वैल्यू को प्रिंट करा दिया, रूट भी प्रोसेस हो गई हमारी। अब हम वापस से यहाँ पे रिटर्न होंगे किस पे, पिछले स्टेटमेंट पे। वो क्या था, पिछली कॉल क्या थी हमारी, पिछली रूट क्या बनी थी, सेवन बनी थी, उस पे आ गए। अब देखो हमने सेवन का लेफ्ट प्रोसेस कर लिया, राइट पे जाते हैं, तो हम गए राइट पे। अब हमारी रूट क्या बन गई, अब हमारी रूट ये बन गई, ठीक है। अब हम इसके लेफ्ट पे जाएंगे, बिल्कुल इसके लेफ्ट पे गए, अब हमारी रूट क्या हो गई, ये हो गई। अब हम इसके लेफ्ट पे जाते हैं, यहाँ पे तो नल है, दोबारा से रिटर्न हो जाएंगे, लेफ्ट प्रोसेस हो गया। अब कहाँ जाएंगे हम, राइट में जाएंगे।
यहाँ पे भी नल है, ये भी रिटर्न हो जाएँगे। अब तो क्या आएगी, अब तो हमारी रूट ही आएगी, तो हम रूट को यहाँ पे प्रिंट करा देंगे और यहाँ से भी क्या हो जाएँगे, रिटर्न हो जाएँगे। अब इस रूट का लेफ्ट हमने प्रोसेस कर लिया, अब हम राइट की बात करते हैं। तो मैं जाऊँगी कहाँ पे, राइट पे जाऊँगी, बिल्कुल राइट पे गई। अब वही इसके भी लेफ्ट पे जाई गई मैं, पर यहाँ पे कुछ नहीं मिला, मैं रिटर्न हुई। फिर इसके राइट पे गई, यहाँ पे भी कुछ नहीं मिला, रिटर्न हुई, और फिर इस रूट को देख लिया तो क्या आ गया मेरा, इलेवन आ गया, बिल्कुल। अब यहाँ से भी हम क्या करेंगे, यहाँ से भी हम पिछली कॉल पे चले जाएँगे। तो अब हमारी क्या, इस रूट का, इस रूट का लेफ्ट हमने देखा, हमने राइट देखा, अब तो रूट ही बाकी है, तो रूट को भी ले लो और यहाँ से कहाँ चल जाओ, सेवन पे चल जाओ। अब सेवन का लेफ्ट प्रोसेस हो गया, राइट प्रोसेस हो गया, तो सेवन को भी ले लो और यहाँ से क्या हो जाओ, रिटर्न हो जाओ। रिटर्न होके हमारी अब रूट क्या थी, जब हम रिटर्न हुए तो हम कहाँ पहुँचते हैं, पिछली कॉल पे पहुँचते हैं, तो हमारी रूट क्या हुई, वन हो गई। अब इसका वन के लिए लेफ्ट प्रोसेस हो गया है, पर राइट तो बाकी है ना, तो चलो राइट में चलते हैं। राइट में गए, ठीक है। फिर रूट क्या हुई, रूट ये हुई, इसके लेफ्ट में गए, कुछ नहीं मिला, रिटर्न हो गए। अब इस रूट का राइट प्रोसेस होना बाकी है, तो चलो राइट में चल जाते हैं, बिल्कुल। अब रूट क्या हो गई, रूट हमारी ये हो गई, फिर हम लेफ्ट में गए, ठीक है। अब देखो ये रूट हमारी क्या हो गई, ये हमारी रूट हो गई, इसके हम लेफ्ट में जाते पर कुछ नहीं मिलेगा, वापस आ जाएँगे। इसके हम राइट में जाएँगे, कुछ नहीं मिलेगा, वापस आ जाएँगे, और हमारी रूट को यहाँ पे क्या करा देंगे, प्रिंट करा देंगे। रूट को क्या करा देंगे, प्रिंट करा देंगे। और यहाँ से हम कहाँ रिटर्न हो जाएँगे, नाइन पे रिटर्न हो जाएँगे। अब इसकी राइट वाली कॉल लगेगी, पर यहाँ पे तो कुछ नहीं मिलेगा, हम रिटर्न होंगे और यहाँ पे क्या करा देंगे, नाइन को भी प्रिंट करा देंगे, बिल्कुल। फिर यहाँ से हम रिटर्न हो जाएँगे। इस नाइन के लिए इसकी लेफ्ट कॉल लग चुकी है, इसकी राइट कॉल लग चुकी है, तो इसको भी प्रिंट करा देंगे हम यहाँ पे, ठीक है ना। और फिर उसके बाद में हम लोग क्या यहाँ से रिटर्न हो जाएँगे, और इस वन का लेफ्ट प्रोसेस हो गया, राइट प्रोसेस हो गया, तो वन को भी यहाँ प्रिंट करा देंगे। और ये, और ये क्या आ गया, और ये क्या आ गया, ये आ गया हमारा post order traversal. Post order traversal मतलब पहले लेफ्ट आ जाओ, फिर राइट को प्रोसेस करके ले आओ, और फिर तुम कहाँ चल जाओ, रूट पे चल जाओ, ठीक है। अब तुम बोलोगे कि ये तीन ट्रेवर्सल्स क्यों, प्री ऑर्डर क्यों, इन ऑर्डर क्यों, पोस्ट ऑर्डर क्यों? तो यार देखो, क्वेश्चन के हिसाब से हमें ये तीनों ट्रेवर्सल्स लगाने की ज़रूरत हो सकती है। क्वेश्चन कुछ भी हमसे डिमांड कर सकता है।
हम ट्री भी कंस्ट्रक्ट कर सकते हैं इन ट्रेवर्सल्स के थ्रू। तो इस वजह से हमने यहाँ पे ये तीन ट्रेवर्सल पढ़े। इसके अलावा एक और ट्रेवर्सल होता है जो कि लेवल ऑर्डर ट्रेवर्सल होता है, इसके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो अब हम इसके कोड को देख लेते हैं। तो देखो, सबसे पहले मैं यहाँ पे एक वेक्टर इंट आंसर बना लेती हूँ, ठीक है ना। और मैं यहाँ पे एक फन फंक्शन कॉल करा देती हूँ जो कि पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल आके देगा, उसमें मैं रूट भेज देती हूँ और यहाँ से मैं क्या करा दूंगी, रिटर्न करा दूंगी आंसर को। ठीक बात है। यहाँ पे क्या आ जाएगा, वॉइड, वॉइड टाइप का ये फन फंक्शन कुछ भी रिटर्न करके तो दे ही नहीं रहा हमें। वॉइड, यहाँ पे मेरे को ट्री नोड स्टार रूट लिखना था, ट्री नोड स्टार रूट आ जाएगा, ठीक है। अब क्या पता मेरा ट्री ही नहीं हो, रूट ही क्या हो, नल हो, तो यहाँ से तो हम कहाँ चल जाएंगे, रिटर्न हो जाएंगे सिंपली। पर अगर हमारा ट्री है तो ध्यान से देखना, यहाँ पे देखो क्या मेरी रूट नल है, बिल्कुल भी नहीं है। तो हम कहाँ जाएंगे, लेफ्ट में जाएंगे। तो किसकी कॉल लगानी है मुझे यहाँ पे, लेफ्ट की। तो फन फंक्शन मैंने कॉल करा दिया रूट एरो लेफ्ट के लिए, सही बात है, चलो ठीक है। पर अब देखो हम इसके लेफ्ट पे गए, रूट हमारी क्या आ गई, रूट हमें नल मिल गई, तो हम कहाँ रिटर्न हो गए, वापस इस वन पे रिटर्न हो गए। अब हम कहाँ जाएंगे, इसके राइट में जाएंगे, तो राइट की कॉल लगाते हैं। तो फन फंक्शन रूट एरो क्या आ जाएगा यहाँ पे, राइट आ जाएगा। ठीक बात है, ये तो सही लग रहा है। अब देखो हम राइट पे चले गए, क्या मेरी रूट नल है, नहीं है, तो अब हम कहाँ जाएंगे, इसके लेफ्ट पे जाएंगे। इसके लेफ्ट पे गए, अब क्या हो गई, ये मेरी रूट बन गई। फिर मैं इसके लेफ्ट पे जाऊंगी, ये तो नल है, रिटर्न हो गए। इसके राइट में जाऊंगी, ये नल है, रिटर्न हो गए। अब देखो अब तो हमें रूट को ही लेना है, तो एक काम करते हैं, एक काम करते हैं यहाँ पे हम आंसर डॉट पुशबैक क्या करा देते हैं, रूट की वैल्यू को पुश करा देते हैं, ठीक है। तो देखो क्या आ गया हमारे पास, थ्री आ गया, थ्री आ गया। फिर हम यहाँ से पूरा रिटर्न हो गए क्योंकि इसका लेफ्ट और राइट प्रोसेस हो गया। अब ये हमारी रूट थी, इसका लेफ्ट हमने देख लिया, तो हम कहाँ जाएंगे, राइट पे जाएंगे। ये नल है तो यहाँ से रिटर्न हो जाएंगे और आंसर में क्या ले लेंगे, टू को ले लेंगे, ठीक बात है। फिर यहाँ से भी रिटर्न हो जाएंगे और आंसर में क्या ले लेंगे, वन को ले लेंगे। तो ये क्या आ गया, ये हमारा पोस्ट ऑर्डर ट्रैवर्सल आ गया इसके लिए। तो अब हम इस कोड को रन करके देखते हैं।
बिल्कुल सही आंसर आ रहा है हमारा, ठीक है ना। तो ये क्या है, ये हमारा कितना इजीली पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल हमने कर दिया। अब यहाँ पे तो ये मैंने तुम्हें किससे बताया, रिकर्शन के थ्रू बताया है। इसको हम नॉन रिकर्सिवली भी कर सकते हैं, मतलब आइटरेटर के से भी कर सकते हैं, जो कि हम आने वाले वीडियोस में देखेंगे। तब तक के लिए अगर तुम्हें पोस्ट ऑर्डर ट्रेवर्सल समझ में आया हो, वीडियो पसंद आई हो, तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो। Thank you so much.